कोरोनो वाइरस महमारी की दूसरी लहर के चलते पुरदेश मुश्किल हालातों से गुजर रहा है हर दिन कोरोना के बढ़ते हुए मामले सामने आ रहे हैं और इस जानलेवा बिमारी ने अब तक लाखों से भी ज्यादा लोगों की चान ले ली है इस महमारी के चलते हालात काफी गंभीर हो चुके हैं जहां एक तरफ देशवर में ये महमारी फैली हुई है तो वहीं दूसरी ही तरफ इस संकट की घड़ी में मरुजों को अपनी जान बचाने के लिए दवाईयां और अस्पताल में बैट से लेकर ऑक्सिजन सिलेंडर तक के लिए मशकत करनी पड़ रही है सोशल मीडिया पर लोग मदद की गोहार लगाते हुए नसर आ रहे हैं और इस दोरान टीवी इंडर्स्ट्री और फिल्म इंडर्स्ट्री के सितारे लगातार मदद के लिए हाथ आगे पड़ाते हुए देखे जा रहे हैं इस लिस्ट में नाम शामिल है फैमस अक्रस रवीना टंडन का रवीना टंडन भी लोगों की मदद के लिए आगे आ चुकी है और रवीना टंडन भी अपनी एक टीम बना चुकी है जरूरत मंदों की मदद के लिए ऐसी मैं बताना चाहेंगे कि जहां एक और रवीना टंडन लोगों की मदद के लिए आगया चुकी हैं तो वहीं दूसरी ही तरफ अपने गुस्से को जाहिर करती हुई नजर आई हैं आखिरकार रवीना अपने गुस्से को क्यों जाहिर की हैं बताते हैं आपको हमारी इस रिपोर्ट के जरिये दरसल बताना चाहेंगे रवीना टंडन ने लोगों की मदद और ऑक्सिजन से लेकर मैडिकल किट पहुचाने का बेड़ा उठा लिया है और इसके साथ साथ रवीन रवीना ने अब खुलकर बात की है और अपने गुस्से को जाहिर किया है रवीना जहां एक और मुश्किल हालातों में लोगों की मदद कर रही है ऑक्सिजन सिलेंडर उन तक पहुचाने की विवस्था कर रही है जिसे कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वह मदद निराश है कुछ हालातों को देख कर दरसल रिपोर्ट्स की माने तो सामने आया है कि रवीना टंडन ने हाल ही में अपने गुस्से को जाहिर किया है रवीना ने कहा है कि जो हो रहा है उस पर यकीन करना बेहद मुश्किल है ये एक विनाश की तरह है लोगों को हॉस्पिट बहुत ही निराशा जनक है हमारे पास एक ऐसी टीम है जो पूरे भारत से आय सहायता की मांग करते हुए मैसेज का जबाब देती है ऑक्सिजन केट से लेकर ऑक्सिजन सिलेंडर और ऑक्सिजन कंटेंट्रेटर्स तक हर संभव सहायता पहुचाने की कोशिश कर रही है आम ल देश में ऑक्सिजन की कमी हुई और इसकी वज़ा से आए दिन कुरोना के केज बढ़ते ही जा रहे हैं रवीना टंडन ने हालातों को देखते हुए ऑक्सिजन स्लेंडरों से भरे हुए ट्रक की विवस्था की है जो कि सीधे जरुवत मंदर तक पहुचाए गई है रवीना कहती है कि अस्पताल बहुत ज्यादा पैसे वसूल रहे हैं इसलिए हम ऑक्सिजन स्लेंडर की विवस्था कर रहे हैं जो सीधे उन लोगों तक भेज़े जा सकते हैं जो इसका खर्च नहीं उठा सकते हम संक्रमण को रोपने के लिए पुलिस और एंजियो के तैयार हैं और इस तरह से रवीना टंडन ने अपने कोश्य को जाहिर किया रवीना टंडन ने इस काला बजारी को देखते हुए कहा कि ये भी बीत जाएगा और एक बार ऐसा होता है मुझे उमीद है कि ये काला बजारी करने वालों को पकड़ कर जांच के दाइरे में लाय जाएगा वे गिद्ध की तरह हैं जो हमें नौच नौच कर खा रही हैं और इस तरह से रवीना अपने गुस्य को जाहिर करती हुई नजर आई हैं सोशल मीडिया पर रवीना काफी एक्टिव रहती हैं और अपने फैंस से जूड़ी रहती हैं और अपने फैंस के लिए अब आगे आ चुकी हैं हमारे इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन यूस